नमस्कार, मैं रुपेश आपका स्वागत करता हूं Technology Crew में। जैसा कि आप सभी अपने अपने फ़ोन में whatsapp ज़रूर ही यूज़ करते होंगे और आपके साथ भी कई बार ऐसा हो चुका होगा जब आप किसी को कोई टेक्स्ट मैसेज भेजते हैं तो या तो टाइपिंग मिस्टेक हो जाता है या फिर कुछ ऐसा टेक्स्ट चला जाता है गलती से जो कि नहीं जाना चाहिए था और आपको लगता है कि मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। और उस केस में क्या होता है, आप क्या करते हैं, मैसेज को डिलीट फॉर एवरीवन कर देते हैं। और जब आप डिलीट फॉर एवरीवन कर देते हैं, जिनको आपने टेक्स्ट कर रखा है उनके मन में कई सारे सवाल होते हैं कि क्या डिलीट किया, क्या डिलीट किया, क्या डिलीट किया। तो कई बार ऐसा होता भी है कि वो आपसे पूछते हैं कि क्या डिलीट किया और आपको जवाब देना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसके सॉल्यूशन के लिए मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपसे टाइपिंग मिस्टेक हो गया है या फिर गलती से आपने कुछ ऐसा टेक्स्ट भेज दिया है जो कि नहीं जाना चाहिए, तो उसको आप एडिट भी कर सकते हैं और दोबारा से उसी टेक्स्ट को सेंड कर सकते हैं, आपको डिलीट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप इसको कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको अपने फ़ोन में करके दिखाऊंगा स्टेप बाय स्टेप। और आशा ये भी है मुझे कि आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे, दोस्तों तक शेयर कर देंगे इस video को, ताकि उनको भी इस चीज़ का लाभ मिल सके और वो भी इस feature का इस्तेमाल कर सके। तो चलिए मैं आपको करके दिखाता हूं कि किस तरीके से आप भेजे हुए मैसेज को एडिट करके दोबारा से भेज सकते हैं और आप डिलीट फॉर एवरीवन के feature से बच सकते हैं।
तो दोस्तों आपको अपना whatsapp ओपन कर लेना है। whatsapp ओपन करने के बाद आप कोई भी कॉन्टैक्ट सेलेक्ट करके आप चैट करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे चैट किया, आ, मैंने कुछ लिखा यहाँ पे और ये क्या हुआ, मैंने टाइपिंग मिस्टेक कर दिया। अब क्या है, ऐसे जनरली आप क्या करते हैं, यहाँ पे जा करके इसको डिलीट बटन पे करके डिलीट फॉर एवरीवन कर देते हैं। जैसे ही आप डिलीट फॉर एवरीवन कर देते हैं तो यहाँ ऐसा लिखा हुआ आता है और, और सामने वाले को भी यही लगता है कि कुछ डिलीट किया है। तो इसके सॉल्यूशन के लिए मैं आपको बता देता हूँ, जैसे मैंने आपको कोई चैट किया, चैट करने के बाद मेरा कोई टाइपिंग मिस्टेक हो गया या फिर कोई ऐसा चैट है जो कि नहीं जाना चाहिए, तो आपको क्या करना है, इस चैट पे आपको क्लिक करके रखना है टेक्स्ट पे और उसके बाद सेलेक्ट हो जाएगा ये। और कोने पर जो आप तीन डॉट देख रहे हैं, इस डॉट पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एडिट का ऑप्शन आएगा, एडिट बटन पे आपको क्लिक करना है। एडिट बटन पे क्लिक करके आपको इसको डिलीट करके आप मॉडिफाई कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हाय how are you, मैंने लिखा, ठीक है, मैंने लिखा और इसको सेंड कर दिया। तो अब क्या है, ये सेंड हो चुका है। आप यहाँ पे देख रहे होंगे मैसेज चेंज हो चुका है और यहाँ नीचे थोड़ा सा एडिटेड लिखा आएगा, तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप इस तरीके से क्या कर सकते हैं, इसको एडिट कर सकते हैं। दूसरा एक और ऑप्शन है, अगर आप ग्रुप पे भी कोई भेज देते हैं, जैसे मेरा ये ग्रुप है, मैंने इस ग्रुप को ओपन किया और यहाँ पे मैंने कुछ भी लिख दिया ऐसा और भेज दिया। अगर चाह रहे हो कि आप इसको भी एडिट करना, तो आप ग्रुप पे भेजे हुए मैसेज को भी आप एडिट कर सकते हो। क्लिक करके होल्ड रखना है आपको और कोने पे जो तीन डॉट है इस पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ से एडिट बटन सेलेक्ट करना है, एडिट पे क्लिक करना है और आप जो भी लिखना चाहते हैं यहाँ पे लिख करके दोबारा से सेंड कर सकते हैं।
तो देखिए इस तरीके से आप इस feature का यूज कर सकते हैं, काफ़ी यूजफुल है। तो आशा करते हैं आप सभी को ये video पसंद आया होगा। video देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका समय शुभ हो।